Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Central government officer recruitment notification release हुई, अच्छी पोस्ट्स हैं। गवर्नमेंट पे स्केल ऑफर होगी, any graduate fresher भी बिल्कुल ELIGIBLE है एप्लीकेशन डालने के लिए। टोटल 90 से ज़्यादा परमानेंट पोस्ट्स हैं। तो आगे बढ़ेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर सारी डिटेल्स हम कवर करेंगे। एप्लीकेशन फ़ी क्या है, कौन से कैटेगरी के लिए कितनी एप्लीकेशन फ़ी है और बाकी की सभी डिटेल्स। चलिए आगे बढ़ते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। सबसे पहले हम समझेंगे कि पोस्ट का नाम क्या है। पोस्ट है social security officer, manager grade two superintendent. तो ये पोस्ट का नाम है सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर या मैनेजर ग्रेड टू या फिर सुपरिंटेंडेंट। टोटल 93 पोस्ट्स होते हैं यहाँ पर। Unreserved category, U R means unreserved category या फिर ओपन कैटेगरी जिसे हम कहते हैं, या फिर जनरल कैटेगरी। तो जनरल कैटेगरी के लिए टोटल 43 पोस्ट है। S C, S T, O B C, E W S सभी मिला के टोटल 93 पोस्ट्स हैं। अब यहाँ पे लिखा है पी डब्ल्यू डी स्टार, तो इसमें से बहुत आप में से कैंडिडेट्स को कन्फ्यूज़न होती है कि सभी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए ही हैं, ऐसा नहीं है। आउट ऑफ 93 यहाँ पर तो कुछ पोस्ट जो हैं वो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए हैं। तो टोटल 93 में कुछ पोस्ट पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए और ई एक्स एस एम के लिए 9 पोस्ट्स हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप कहाँ चेक कर सकते हैं और बाकी चीज़ें। ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई है employees state insurance corporation, ministry of labour and employment, government of India के अंतर्गत ही आती है। तो प्योरली गवर्नमेंट जॉब हो गई क्योंकि ministry of labour and employment government of India Bharat सरकार के अंतर्गत कर्मचारी राज्य बीमा निगम आता है। ई एस आई सी भी हम इसे बुलाते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसकी रिक्रूटमेंट सेक्शन में आपको आना। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको टॉप में नजर आ रही है रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट पर जब आप क्लिक करते हैं तो एक पेज ओपन होती है, तो कई सारे रिक्रूटमेंट्स यहाँ हो रहे होते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आएगी। आपको वो एडवर्टीज़मेंट देखनी है जिसमें पोस्ट का नाम लिखा हुआ है, आ, ये वाली। फिलहाल फिफ्थ सीरियल नंबर पर जब आप देख रहे होंगे तो हो सकता है इसका सीरियल चेंज हो चुका है, इसलिए आप नाम याद रख लें। Advertisement for recruitment to the post of social security officer, manager grade two superintendent. 11 मार्च 2022 को ये अपडेट हुई है यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पर और इसकी लास्ट डेट है 12 अप्रैल 2022। तो अप्रैल तक आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे। ये एक बार डाउनलोड कर लेते हैं हम पहले, उसके बाद समझते हैं कि क्या है आगे की चीज़ें। एसेंशियल क्वालिफिकेशन और scale of pay page number one पर ही दी हुई है। पे लेवल सेवन, forty four thousand nine hundred की इनिशियल बेसिक पे, ये बेसिक पे है। बेसिक पे के ऊपर अभी आपको D A, H R A, transport allowances and other allowances जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉर्म्स के हिसाब से होती हैं। फिर जैसे प्रोविडेंट फंड हुआ, फाइव इयर्स आपने काम किया तो ग्रेचुटी होती है, मेडिकल अलाउंस वगैरह होते हैं। तो salary, minimum salary, monthly salary sixty thousand rupees per month होने वाली है स्टार्टिंग।
अब एसेंशियल क्वालिफिकेशन में a degree of a recognised university means आपके पास अगर स्नातक डिग्री है, बैचलर डिग्री है, ग्रेजुएशन कंप्लीट की हुई है तो आप यहाँ पर बिल्कुल ELIGIBLE हैं। प्रेफरेंस दी जाएगी कॉमर्स, लॉ और मैनेजमेंट से जिन्होंने ग्रेजुएशन की हुई है, तो कॉमर्स, लॉ और मैनेजमेंट वालों को प्रेफरेंस दी जाएगी, but any graduate eligible to apply here. Working knowledge of computer including use of office. तो यहाँ पर एक चीज़ खास है कि कोई भी एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट नहीं मांगी जा रही है और ना ही कोई टाइपिंग स्किल और ये सब, क्योंकि ये मैनेजर ग्रेड है इसलिए यहाँ पर टाइपिंग स्किल या ये मांगा नहीं जा रहा कोई भी एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट किसी स्किल के लिए, तो ओनली ग्रेजुएशन। अभी हम इसमें एज लिमिट चेक कर लेते हैं। एज लिमिट आपको चेक करनी है 12 अप्रैल 2022, 12 अप्रैल 2022 को बेस लेके आपको एज कैलकुलेट करनी है। मिनिमम 21 years and maximum 27 years, तो मिनिमम 21 साल और मैक्सिमम 27 साल। एज में रिलैक्सेशन दी जाती है as per government of India norms, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के मुताबिक आपको एज में रिलैक्सेशन दी जाती है, तो वो आप चेक कर सकते हैं S C, S T, O B C and बाकी की कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए एज में रिलैक्सेशन पेज नंबर 2 आप इसको विजिट कर सकते हैं। How to apply यहाँ पर दिया गया है, एप्लीकेशन कैसे डालनी है। अब हम बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस की, और अगर बाकी की डिटेल और भी दी हुई है अगर तो S T, S C, P W D and departmental candidate के लिए, female candidate and ex service man के लिए दो सौ पचास रुपये है और ये फ़ी भी आपको रिफंड हो जाएगी। The fee of rupees two fifty shall be refunded duly deducting bank charges as applicable on appearing of the candidate in part one written examination. तो जैसे आप पार्ट वन रिटन एग्जामिनेशन में अपीयर हो जाते हैं तो ये दो सौ पचास रुपये बैंक चार्ज कट करके रिटर्न आपको कर दिए जा सकते हैं। तो part one written exam appear होना होगा। तो S C, S T, P W D, departmental candidate, female candidate and ex serviceman के लिए दो सौ पचास रुपये अभी है जो रिफंडेबल है अगर आप पार्ट वन में अपीयर रिटन एग्जाम में होते हैं, जिसमें सिर्फ बैंक चार्ज को डिडक्ट किया जाएगा। बाकी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए नॉन रिफंडेबल है, वो रिफंड नहीं होगी, फाइव हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी रहेगी। तो होप ये पार्ट आपको क्लियर हो गई है payment of fee. Online mode में एप्लीकेशन डालनी है। अब हम बात कर लेते हैं कि एग्जामिनेशन की स्कीम क्या रहेगी। एग्जामिनेशन की स्कीम दी है, फेज़ वन में प्रीलिम्स है, जिसमें नॉर्मल जब कंपटीशन के लिए हम प्रिपेयर करते हैं तो इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांटिटेटिव वगैरह, तो हंड्रेड मार्क की यहाँ पर नज़र आ रही है प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन। और उसके बाद मेन एग्जामिनेशन फेज़ टू में, और फेज़ थ्री में है कंप्यूटर स्किल और डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा फिर फेज़ थ्री में, और फिर डिस्क्रिप्टिव पेपर में English language, letter writing, essay writing वगैरह होगा। और इस तरीके से phase one, phase two, phase three में डिवाइड किया गया है एग्जामिनेशन को। जॉब लोकेशन एग्ज़ाम सेंटर्स मेंशन नहीं किए हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है तो ऑल ओवर इंडिया कई सारे सेंटर्स, मल्टीपल सेंटर्स दिए होंगे। चॉइस जब आप एप्लीकेशन कर रहे होंगे वहाँ पर आपको चॉइस पता चलेगी। पीडीएफ में सेंटर्स मेंशन नहीं किए गए हैं। जॉब लोकेशन की अगर बात रहती है तो जॉब लोकेशन भी क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये रिक्रूटमेंट है तो ऑल ओवर इंडिया में हो सकता है मल्टीपल लोकेशन पर रिक्रूट किए जाएं। इसके बाद एप्लीकेशन कैसे डालनी है, पहले first two years probation period पे रखा जाएगा, तो दो साल शुरू के प्रोबेशन पीरियड में और उसके बाद फिर रेगुलर पोस्ट बनाया जाएगा इसे। इसमें एप्लीकेशन कैसे डालनी है एक लिंक दी हुई है अलग से, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जब आप रिक्रूटमेंट पर यहाँ पर क्लिक करते हैं रिक्रूटमेंट पर, तो ये पेज ओपन होती है और यहीं इस पेज पर आप एडवर्टीजमेंट भी नीचे देख सकेंगे और यहीं पर click here to submit online application for recruitment to the post of social security officer 2022। तो ये लिंक है, यहाँ से इस पर आप एक बार क्लिक करते हैं तो ये पेज ओपन होती है, separate page. Click here for new registration. अगर आपने कभी किसी पोस्ट के लिए ऑलरेडी अप्लाई किया है, रजिस्टर्ड है तो ठीक है, अदरवाइज न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। 12 मार्च से ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो चुकी है और 12 अप्रैल 2022 तक आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। एडिटिंग भी कर सकते हैं 12 अप्रैल तक, अगर कुछ गलत हो जाए, एरर हो रहा है तो आप एडिट कर सकते हैं। प्रिंट कर लें 27 अप्रैल तक आप अपने पास एक प्रिंट रखें उसकी। ऑनलाइन पेमेंट आप कर सकेंगे 12 मार्च से लेके 12 अप्रैल 2022 तक। तो ये सारी डिटेल्स ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आकर मिलेगी। एडवर्टीज़मेंट को अच्छी तरीके से पढ़ें, आ, इसके बाद ही एप्लीकेशन डालें। कभी भी आप एप्लीकेशन डाल रहे हैं तो ये ले जो लिंक ली है मैंने विकीपीडिया से ली है, फिर भी आप अपने लेवल से ज़रूर वेरिफिकेशन करें, उसके बाद ही एप्लीकेशन डालें। आप सभी को best wishes, thank you very much. इस ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक ज़रूर मिल जाएगी।